नमस्कार, अपन jharkhand में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं करिश्मा। खबरों की करेंगे शुरुआत और सबसे पहले बात, jharkhand राष्ट्रीय जनता दल ने सभी चौबीस जिला के जिलाध्यक्षों के साथ एक अहम बैठक बुलाई आ, बुलाई गई, जिसमें वर्तमान सरकार की तरफ से बीस सूत्री कार्यक्रम समिति का गठन होने में jharkhand राष्ट्रीय जनता दल की कोई भी भागीदारी नहीं होने पर सभी अध्यक्षों ने वर्तमान सरकार के खिलाफ नाराजगी जाहिर की है। बैठक में निर्णय लिया कि सरकार महागठबंधन की है और इसमें राष्ट्रीय jharkhand जनता दल की भी भूमिका होनी चाहिए। मामले को लेकर जल्द से जल्द हम लोग bihar के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav से मुलाकात कर jharkhand के राजनीतिक गतिविधियों से अवगत कराएंगे और jharkhand सरकार से बीस सूत्रीय समिति को भंग कर नए सिरे से लागू करने की मांग करेंगे। आपको बता दें कि jharkhand राष्ट्रीय जनता दल कमेटी वर्तमान में भंग कर दी गई है। बावजूद इसके सभी जिलाध्यक्षों की आपात बैठक की गई है।
राष्ट्रीय जनता दल के सभी जिलाध्यक्षों द्वारा आम सहमति से बैठक लिया गया है। इसमें कोई प्रदेश नेतृत्व हम लोगों का कमान नहीं कर रहा है, स्वतः जिला अध्यक्षों का यह बैठक है। और ये निर्णय जो आज जो हम लोग के बाद आ रही है, जो कमेटी बनी है jharkhand में पंद्रह सूत्री और बीस सूत्री, इसमें राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ताओं को, लोगों को निगलेक्ट करके बनाई गई है। हम सरकार को समर्थन कर रहे हैं और सरकार हमारी भागीदारी सुनिश्चित नहीं हो पा रही है। इससे हमारे चौबीसों जिला में राष्ट्रीय जनता दल के काफी कार्यकर्ताओं में काफी रोष है।
मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस ने इसका फायदा उठाते हुए बीस सूत्री एवं पंद्रह सूत्री क्रियान्वयन समिति की घोषणा करीब करीब हर जिलों में कर दी है। चंद जिले बाकी हैं।
और अधिक जानकारी के लिए रांची से हमारे Jharkhand news coordinator Manoj Sinha live chat पे जुड़ चुके हैं। मनोज जी, देखिए, jharkhand में आरजेडी ने जिलाध्यक्षों की अहम बैठक बुलाई और इस बैठक में यानी बीस सूत्री कार्यक्रम समिति में आरजेडी ने नाराजगी जताई है वर्तमान सरकार के खिलाफ।
देखिए करिश्मा, अगर हम बात करेंगे बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति के गठन को लेकर के, तो यह शुरू से ही इसको लेकर के कई तरह के बात बातें जो है गठबंधन में आ रही थी। जो कांग्रेस के जो जो कार्यकर्ता और नेता थे लगातार सरकार पे दबाव बना रहे थे कि बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति का गठन किया जाए। काफ़ी अगर कहा जाए तो विलंब से ही सही, दो साल बाद जब बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति का गठन शुरू हुआ तो कई जिलों का गठन हो चुका है।
जी
और सबसे बड़ी बात इसमें यह रही कि इसमें कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को तो जगह मिली है, लेकिन आरजेडी जो कि गठबंधन में शामिल है उनके कार्यकर्ताओं को जगह नहीं मिली।
जी
और यही वजह है कि आज जो है उनकी नाराजगी जो है सतह पर देखी। हालांकि आज जो अगर हम कहेंगे तो राजद कार्यालय में तमाम पूर्व जिलाध्यक्ष, पूर्व इसलिए कि क्योंकि अभी अगर हम बात करेंगे तो jharkhand में कोई भी कमेटी क्रियाशील नहीं है और जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनके दिशा निर्देश पे यहाँ के तमाम कमेटियों को भंग कर दिया गया है। तो जितने भी कार्यवाहक जिला अध्यक्ष हैं उन लोगों ने बैठक की और बैठक में एक निर्णय से जो सरकार का जो बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति को गठन को लेकर के जो कदम रहा है उसकी आलोचना की लोगों ने और कहा कि इस बात को लेकर के वो अपने तमाम जो बड़े नेता हैं, Tejashwi Yadav हो या अब्दुल बारी सिद्दीकी हो या जो प्रदेश के प्रभारी है जयप्रकाश नारायण यादव, उनसे मुलाकात करेंगे और इन सारे चीज़ों को सामने रखेंगे, क्योंकि सरकार में एक महत्वपूर्ण घटक दल के रूप में राजद है और राजद की अगर हम बात करेंगे तो चुनाव में हर जगह जो है राजद ने बढ़ चढ़ करके जो गठबंधन के जो उम्मीदवार रहे उनके पक्ष में प्रचार किया, उनके साथ में लगे रहे और चुनाव जिताने में मदद की है। ऐसे में अगर राजद कार्यकर्ताओं को उचित सम्मान और जगह नहीं मिलता है तो इसका ये विरोध करेंगे और इसी को लेकर के आज ये बैठक थी। उन लोगों ने स्पष्ट तौर पर इस बात को लेकर के निर्णय लिया है कि इन सारे चीज़ों से जो राष्ट्रीय नेतृत्व है, जो शीर्ष नेतृत्व है, उनको अवगत कराया जाएगा और उनसे आग्रह किया जाएगा या तो जो कमेटियां बनी हैं उनको भंग करके नए सिरे से फिर से कमेटी गठित की जाए और उसमें राजद कार्यकर्ताओं को जगह मिले, उचित सम्मान मिले, और नहीं तो फिर सरकार से समर्थन वापसी की बात करें। तो एक तरह से कहा जाए तो राजद ने एक तरह हल्ला बोल दिया है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करेंगे तो बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति का जो गठन हुआ है उसमें जो कांग्रेस कार्यकर्ताओं को जो जगह मिली है वो भी काफ़ी खुश नहीं है। कई कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जो है जो बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति में जो जगह मिली है उससे नाराज होकर के उन्होंने इस्तीफा दिया है। हालांकि कांग्रेस जो है कि जो प्रदेश प्रवक्ता है उन्होंने कहा है कि यह थोड़ी सी नाराजगी है उनकी और इसको लेकर के वो उचित फॉर्म पे बात करेंगे तो उन सारी उनकी नाराजगी को दूर कर लिया जाएगा। चूंकि ये गठबंधन का मामला है और इस तरीके से सार्वजनिक तौर पे विरोध नहीं करना चाहिए। बावजूद इसके अगर कहा जाए तो बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति के गठन को लेकर के या पंद्रह सूत्री क्रियान्वयन समिति जो बनी है उसके गठन को लेकर के और बोर्ड निगम के गठन को लेकर के लगातार जो घटक दल है उनके बीच से विरोध के स्वर आते रहे हैं और ये उसी की एक बानगी है कि आज राजद के जो तमाम कार्यवाहक जिला अध्यक्ष जो हैं उन लोगों ने बैठक की और इस तरीके से एक तरह से कहा जाए तो सरकार के निर्णय का विरोध किया है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के भी कुछ जो बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति में जो
बिल्कुल मनोज जी, अगर देखा जाए हालांकि ये, ये अंतरकला तो देखने को मिले क्योंकि जिस तरह से आर जे डी ने काफी नाराजगी जताई क्योंकि बीस सूत्री कार्यक्रम समिति में जगह नहीं मिलने की वजह से ये काफी नाराजगी जाहिर की और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि bihar के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav से मुलाकात करेंगे और उनको इस पूरे मामले से अवगत कराएंगे। लेकिन जो अंतरकला देखने को मिले, इस अंतरकला के बीच अगर बात करें तो बीजेपी ने इस पर चुटकी ली है।
देखिए, अगर हम बात करेंगे कि जो राजद का अंतर्कलह है, सीधी तौर पे इसके लिए वो जो राजद के प्रदेश अध्यक्ष है अभय सिंह, उनको और जो एक एकमात्र जो राजद के विधायक और सरकार में जो मंत्री है सत्यानंद भोक्ता, इन कार्यकर्ताओं का, इन नेताओं का गुस्सा इन दोनों के प्रति है, क्योंकि इन लोगों का कहना है कि ये दोनों जो है सही तरीके से उचित फोरम पे कार्यकर्ताओं की भावनाओं का जो सम्मान होना चाहिए उसको लेकर के उचित फोरम पे बात नहीं उठाते हैं।
जी
इसी की वजह से राजद को आज इस तरीके से जो है जलालत झेलनी पड़ रही है।
जी
बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति का गठन हुआ है कई जिलों में और उसमें राजद के कार्यकर्ताओं को जगह नहीं मिली है और सम्मान नहीं मिला है। दूसरी ओर अगर हम बात करेंगे तो राजद कार्यकर्ताओं की ये भी नाराजगी है कि जिलों में जब राजद कार्यकर्ता जाते हैं अधिकारियों के पास काम को लेकर के तो उनकी नहीं सुनी जाती है।
जी
तो ये सारा जो गुस्सा है, ये सारी जो चीज़ें हैं बीस सूत्री क्रियान्वयन समिति के विरोध के रूप में अब सामने आ रहा है। और तमाम जो आज सब अगर कहा जाए तो राजद के तमाम जिलों के सभी कार्यवाहक जिला अध्यक्ष इस बैठक में मौजूद थे और उन्होंने एक स्वर से इस पूरे घटनाक्रम को लेकर के चिंता जाहिर की है और स्पष्ट तौर पर कहा है कि वो Tejashwi Yadav से मिलेंगे, अब्दुल बारी सिद्दीकी से मिलेंगे और जयप्रकाश नारायण यादव से मिलेंगे जो प्रदेश के प्रभारी है, और उनसे इन सारी चीज़ों को सामने में रख करके कोई ठोस निर्णय लेने की बात करेंगे ताकि आगे में राजद कार्यकर्ताओं के साथ किसी भी तरह कोई भेदभाव ना हो, असम्मान की बात ना हो, तो तमाम राजद कार्यकर्ताओं को सम्मान मिले ताकि जब जनता के बीच में वो जा सके तो सर उठा करके बात कर सके, वोट मांग सके।
जी जी बिल्कुल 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 मनोज जी, तमाम बातचीत के लिए आपका बेहद शुक्रिया।